स्वागत इस वीडियो में इस वीडियो में हम लोग हिंदी का 12-2011 पद्ध्य साहिते के पार्ट एक पवंदूतिका का अध्ययन करेंगे यह पवंदूतिका पार्ट अध्यासिंग पद्ध्याद का प्रसिद्मा का प्रियपरवास का एक भाग है इस वीडियो में हम लोग इस अंडखा के पद्धैसायत के पुंदुथिका नमक पार्ट से लिया गया है जिसके रचाइता अद्ध्यासिन पाद योज्जी हैं यह इसके लिए संदरभ हो जाएगा आप परसंग क्या होगा देखिए इस पार्थ में इस पद्ध्यांस में राधा का भगवान श्री क्रिष बैठी खिन्ना एक दिवस वेगे में थी अकेली आंके या सूद्रे ग्यूगल में थे दरा को भीगोते आई धीरे इस सदन में पुश्व सदगंद को ले प्राता वाली सूपोनी सी कालवा तायनों थे खिन्ना मिस उदास एक दिवस मिस एक दिन गे मतलब घर में एक दिन राधिका जी भगवान स्री कृष्ण की याद में उदास अपने घर में बैठी हुई थी आंके यासू द्रे ग्यूगल में थे उनकी द्रे ग्यूगल मने दो उनकी दोनों आखों से यासू थे धरा को भिगे थे पिरिथभी पर गिर रहे थे आतार धरती पर गिर रहे थे एक दिन की बात थे राधा जी अपने घर में उदास बैठी थी और उनकी आखों से दोनों आखों से यासू पिरिथभी पर गिर रहे थे आई धीरे इस सदन में पुष्प सदगंद को ले प्रातावाली सुपोन इसी काल वातायनों से सुबसुब की सुपवन सुगंधित पवन मनमोहक पवन इसी काल इसी समय 와 दायनों से खिडकियों के रास्ते से आई धीरे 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 प्रवेश की इस सदन में राधिका जी के घर में पुष्प फूलूं की सदगंद अच्छी सुगंद को लेकर पवन राधिका जी के घर में परवेश करती है जिस समय राधिका जी अपने घर में उदास बैटी थी उनकी आखों में आसु गिर रहे थे संतापों को बिपुल बढ़ता देख के दुहिता हो धीरे बोली सहदुकु से स्रीमति राधिका यहों प्यारी प्रातापों इतना क्यों है मुझे सताती क्या तुम भी है करसी काल की कुरुता से संतापों को विपुल बढ़ता देख रादिका जी कर जब दुख बढ़ता गया तो वह कहती है धीरे बोली सधुख अब दुखी स्वर में धीरे से बोली उससे स्रीमती रादिकायों पवन दूतिका से कहती है देखे प्यारी प्राता पवन इतना क्यों मुझे है सताती है सुबा की सुगंधित पवन तुम मुझे इतना दुख क्यों दे रही हो क्या तुम भी है कलुशित हुई काल की कुरुता से क्या तुम भी है क्या तुम्हारे अंदर भी कलुशित मने दुख भरा हुआ है काल की कुरूता से यानी समय का तुझ पर भी प्रभाव हुआ है देखिए अपने दुख को बढ़ता देख सृमति राधिकाजी पावंदूतिका से कहती है हे पावंदूतिका तुम मुझे इतना क्यों सताती हुए क्या समय का प्रकुप तुम पर भी हुआ आयक्यास यह समय ने तुम्हारे उपर भी कुरुता कभी अभार किया है ठीक है अब इसका दूसरा पद्यान सब लोग देखेंगे इसके लिए भी संदर्ब होगा परसंग भी वही होगा ठीक है लज्जा सील महिला पतिक जो कहीं द्रिष्टी आये होने देना विकरीत वसना तो न तूँ शुन्दरी को देखें रादिका जी कह रही है कि है पबेंदुतका जब तुम मेरे प्रियत्म भगवांसरिश्ञ से मेरी बातों को बताने के लिए जाना उश्वामा यदि तुम्हें रास्ते में कोई लज्जा सील महिला पतिक कोई रहागीर लज्जासिल महिला मिले जो कहीं दिरिष्टी आए रास्ते में कोई लज्जासिल महिला अगर दिखाई दे तो होने देना विक्री तव सुना तून उस सुन्दरी को तो तुम उस सुन्दरी को उसके कपड़ों को विक्री तथास बिगणने न देना जो थोड़ी भी सरमीत हुआ हो गोद ले सरांती खोना देखी रादेकाजी करें यदि वह ठकी हुई होगी तो तुम उसे अपनी गोद अथात मन मुहक सुगंधी थावा से उसके दुख को दूर कर देना उसके ठीक है होटों की और कमल मुक की मलांताएं मिटाना कान को मिटा देना और दूर कर देना कोई कलांता किर्शक ललना खेत में जो दिखाए रादेकाजी करें कि कोई दुखी किर्शान का ललना मने पूत्र खेत में जो दिखाए यदि किसी महंती किर्शान का पूत्र खेत में काम करता हुआ दिखाई दे तो धीरे धीरे परस उसके कलांतियों को मिटाना तो तुम उसके पास जाकर धीरे धीरे उसके थाकान को मिटा देना धार दूर कर देना जाता कोई जलद यदी हो बियो में तो उसे ला छाया द्वारा सुखित करना तब तब उतंगाना को रादिकाजी करें कि यदी जाता हो कोई जलत यदी कोई बादल जा रहा हो ब्यो में में तो सिला ब्यो मतलब आकास में यदी आकास में कोई बादल जा रहा हो तो उसको लाना छाया द्वारा सुखित करना उस बादल को लाकर इस किसान की पुत्र को छाया दौरा सुका अनन्द देना तब भूतंगा नाकू यदि किसान का बेटा गर्मी से परसान है तो उसकी गर्मी को दूर करना और छाया परदान करके उसे सुका अनन्द पराप्त करना ठीक है दोस्तों यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप लाइक करें सेर करें कमेंट करें यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें धन्यवाद